आज पूर्व भारतीय कप्तान Mahendra Singh Dhoni का बयालीसवां जन्मदिन है। सात जुलाई उन्नीस सौ इक्यासी को जन्मे Mahendra Singh Dhoni का क्रिकेट करियर में चौबीस साल का सफर पूरा हो चुका है। भारत को तीन ICC ट्रॉफी जिताने वाले इकलौते कैप्टन रहे हैं। उन्होंने दो हज़ार बीस में इंटरनेशनल क्रिकेट को अलविदा कह दिया था। नमस्कार, आप देख रहे हैं Manvi की नई सोच नई पहल। क्रिकेट करियर में अपना नाम परचम पर लहराने वाले Mahendra Singh Dhoni को हमारे चैनल की तरफ से जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। चलिए शुरू से जानते हैं धोनी ने क्रिकेट करियर में कैसे शुरुआत की और क्या-क्या उपलब्धियां हासिल की है। बात है दो हज़ार सात की, जब टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में धोनी की कप्तानी टीम ने पहली ICC ट्रॉफी हासिल की थी। वहीं मौजूदा वक्त में वे अब आईपीएल में चेन्नई सुपर किंग्स की ओर खेलते हुए दिखाई देते हैं। पूर्व क्रिकेट कप्तान Mahendra Singh Dhoni ने अपने अंतर्राष्ट्रीय करियर की शुरुआत साल दो हज़ार चार में की थी। उस वक्त उन्होंने बांग्लादेश के खिलाफ वनडे मैच खेला था। हालांकि अब वो सिर्फ आईपीएल में ही खेलते नजर आते हैं। आईपीएल दो हज़ार तेईस में उन्होंने अपनी कप्तानी में चेन्नई सुपर किंग्स को विजयी बनाया था। मालूम हो कि चेन्नई आईपीएल में पांचवी बार चैंपियन बनी थी। इंटरनेशनल क्रिकेट में धोनी ने कई उपलब्धियां हासिल की है। अपने चौबीस साल के करियर में उन्होंने कई झंडे गाड़े हैं, कई नंबर वन रिकॉर्ड्स भी बनाए हैं। कुछ रिकॉर्ड्स तो ऐसे भी हैं जिन्हें आज तक कोई तोड़ नहीं पाया। आइए जानते हैं ऐसे कौन से रिकॉर्ड रहे। Mahendra Singh Dhoni टेस्ट में सबसे ज्यादा यानी साठ मैचों में विकेट कीपिंग करने वाले कप्तान रहे। वनडे की एक पारी में ही उन्होंने सबसे ज्यादा छह बल्लेबाजों को आउट किया है। वनडे की एक पारी में सबसे ज्यादा तीन स्टंपिंग, दो सौ मैचों में विकेट कीपिंग करने वाले सर्वश्रेष्ठ कप्तान धोनी ने वनडे में बतौर विकेट कीपर सबसे बड़ी पारी खेली एक सौ तिरासी रनों की। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल की एक पारी में ही पांच बल्लेबाजों को आउट किया। यही नहीं, टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में सबसे ज्यादा बहत्तर मैचों में विकेट कीपिंग करने वाले कप्तान टी ट्वेंटी इंटरनेशनल करियर में चौंतीस स्टंपिंग। अपने अंतर्राष्ट्रीय करियर में बतौर कप्तान उन्होंने तीन सौ बत्तीस मैच खेले और एक सौ पचानवे स्टंपिंग। Mahendra Singh Dhoni ने दो हज़ार चार से लेकर दो हज़ार उन्नीस तक अपने अंतर्राष्ट्रीय करियर में नब्बे टेस्ट, तीन सौ पचास वनडे और अट्ठानवे टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच खेले। टेस्ट की एक सौ चवालीस पारियों में उन्होंने अठतीस दशमलव शून्य नौ की औसत से चार हजार आठ सौ छिहत्तर रन बनाए। इसके अलावा वनडे में उन्होंने पचास दशमलव पाँच सात की औसत से दस हजार सात सौ तिहत्तर रन जोड़े। वहीं टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में धोनी ने सैंतीस दशमलव छह शून्य की औसत और एक सौ छब्बीस दशमलव एक तीन के स्ट्राइक रेट से एक हजार छह सौ सत्रह रन बनाए। धोनी ने अपने अंतर्राष्ट्रीय करियर में कुल सोलह शतक और एक सौ आठ अर्धशतक जड़े। आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट कर दें। अधिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें।